धन्यवाद। आज का वचन अद्भुत रीति से परमेश्वर ने मेरे मन में डाला है और मैं विश्वास करता हूं अगर ध्यान से आप इस वचन को समझेंगे, मैं आपको विश्वास दिलाता हूं आपका जीवन जैसा अब है वैसा नहीं रहेगा। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, वचनों में शक्ति है, वचनों में जीवन है, वचनों में ज्योति है। लेकिन वो कब ज्योति आपके अंदर काम करेगी? जब आप उसको लेंगे, जब आपको, जब आप उसको अपना बना लेंगे, जब उस वचन को अपना बना लेंगे तो वो आपके अंदर जाके शरीर धारण करेगा और तब वो काम करेगा। और आप देखेंगे, और मैं विश्वास करता हूं ये जितने भाई बहन बैठे हुए हैं उन्होंने महसूस किया है, उन्होंने महसूस किया है कि जब वचन अंदर जाता है तो अद्भुत कार्य करता है। Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, धन्यवाद। परमेश्वर ने हमको चुना अद्भुत तरीके से। हालेलुया। परमेश्वर क्यों चुनता है? हालेलुया। परमेश्वर क्यों चुनता है? परमेश्वर चुनता है, सिर्फ चुनता ही नहीं है, और वो चाहता है कि हम उसमें बने रहें, हर पल हम उसमें बने रहें, इसलिए चुनकर वो हमें काम देता है। ये बड़ी अजीब बात मैं आपको आज बताने वाला हूं। हमें परमेश्वर ने काम दिया है, ऐसे नहीं चुना है। हम समझते हैं हम चुन गए, बपतिस्मा हो गया, उद्धार हो गया और अब बस संसार में हम लगे रहेंगे, ये हमारा काम है। नो, परमेश्वर हमें काम देता है और वो काम देता है जिस काम के द्वारा हम उसमें बने रहे, हम वचनों को मनन करते रहे। Praise the Lord. जब आप उसका काम करेंगे ना मेरे भाई, तो आप संसार की बातों को अपने अंदर आने नहीं देंगे। तब आप उसके वचनों में बने रहेंगे, तब आप उसके वचन के बारे में सोचेंगे, तब आप उसकी योजनाओं के बारे में, उसके प्रेम के बारे में सोचेंगे। और जब उसके प्रेम के बारे में आप सोचेंगे और जब उसका प्रेम आपके अंदर काम करेगा ना मेरे भाई, तो संसार का पाप आपके अंदर नहीं आएगा, कोई गलत विचार आपके अंदर नहीं आएगा। इसलिए वो चाहता है कि मैंने तुम्हें चुना है, और सिर्फ चुना ही नहीं है, नियुक्त किया है ताकि तुम काम करो, ताकि तुम काम करो। आपको पता है आदम को परमेश्वर ने चुना था और रचने से पहले उसके लिए काम सोच लिया था। रचने से पहले, उत्पत्ति 1:26 अगर आप निकालेंगे तो रचने से, आदम को रचने से पहले परमेश्वर ने उसके लिए काम चुन लिया था कि उसे क्या करना है। आपको चुनने से पहले परमेश्वर ने आपके लिए काम चुन लिया है कि आपको क्या करना है। हालेलुया। उत्पत्ति 1:26 अगर हमारी बहन पढ़ेंगे जल्दी से।
फिर परमेश्वर ने कहा, हम मनुष्य को अपने स्वरूप के अनुसार अपनी समानता में बनाए और वे समुद्र की मछलियों और आकाश के पक्षियों और घरेलू पशुओं और सारी पृथ्वी पर और सब रेंगने वाले जंतुओं पर जो पृथ्वी पर रेंगते हैं अधिकार रखे।
हाँ, Praise the Lord, hallelujah. यानी कि बनाने से पहले परमेश्वर ने काम सोचा कि उसे क्या करना है।
आओ हम उसे समानता, अपनी समानता अपने स्वरूप में रचें कि वो मछलियों को, जीव जंतुओं को धरती पर प्रभुता करें। उसके बाद उसने बनाया, परमेश्वर ने बनाया। Praise the Lord. और काम कराया। उसने कहा अदन की वाटिका को की रखवाली तुझे करनी है जानवरों के। आप जानते हैं कि अगर आप पढ़ेंगे, दूसरा अध्याय पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि जानवरों के नाम परमेश्वर ने आदम से रखवाए। क्यों काम परमेश्वर चाहता है कि हम उसका करें? नूह के बारे में अगर आपको मैं बताऊं तो नूह को चुनने से पहले जब कुछ नूह को चुना, उसको काम दिया कि तुझे क्या करना है। 120 साल में उसने जहाज बनाया, उसको काम दिया कि तुझे क्या करना है, ऐसा ऐसा काम करना है। हालेलुया। ताकि हम जब परमेश्वर के काम में लगे रहेंगे तब हम विचलित नहीं होंगे संसार, संसार की बाधाओं से, संसार के जो आकर्षण है, जो आजमाइशें हैं, जो आंखों की लालसा है, बुद्धि का घमंड है, शरीर की अभिलाषा है, इन सब चीजों से। आप सोचिए मेरे भाई मेरी बहन कि नोहा जो है वो कैसे स्थिर रहा। कभी आपने सोचा है कि नोहा कैसे स्थिर रहा? 120 साल तक उसने नाव बनाई। उसे कई होंगे रिश्तेदार जानने वाले, उसके दोस्त होंगे। 500 साल का जब वो था तो परमेश्वर ने चुना। जब वो 500 साल का था तो परमेश्वर ने चुना। सोचिए 500 साल, हम तो जब पैदा होते हैं 40-20 साल के हमारे दोस्त बनने शुरू हो जाते हैं। 40 साल 50 साल में हम कितने लोगों को जानते हैं? आज 50 साल में हम कितने लोगों को जानते हैं? बहुत लोगों को जानते हैं ना। तो 500 साल का था वो, तब परमेश्वर ने उसको चुना। हालेलुया। तो 500 साल का जब वो था तो सोचिए कि उसको कितने लोग जानते होंगे, उसके कितने रिश्तेदार होंगे, उसके कितने दोस्त होंगे, उसके कितने दुश्मन होंगे। यानी कि नोहा को जानने वाले हजारों लाखों लोग होंगे। Praise the Lord. और जब उसने नाव बनानी शुरू की परमेश्वर के आज्ञा के अनुसार, तो कितनों ने उसे कहा होगा, अरे तू क्या कर रहा है, यहां तो पानी भी नहीं आता, अभी तक बाढ़ की बात कर रहा है, पागल हो गया क्या, आज तक आकाश से पानी नहीं बरसा और बाढ़ आएगी क्या, जल प्रलय होगी। नोहा तेरा दिमाग खराब हो गया। लेकिन चूंकि परमेश्वर ने उसे काम दिया था, परमेश्वर का वचन उसके साथ था, वो उसमें लगा रहा कि नहीं, मेरे प्रभु ने। Praise the Lord. और अब एक चीज और बता दूं मैं आपको, इसी का उत्पत्ति का 6 का 20 और 21 पढ़ेंगे तो हमको पता लगेगा कि जब जहाज के अंदर गया, कितने दिन था जहाज के अंदर, कोई बताएगा मुझे? नोहा जहाज के अंदर कितने दिन था? तकरीबन 1 साल। चलो हम मोटा मोटा अगर पढ़ रहे हैं, तकरीबन 1 साल, 40 दिन 40 रात, 150 दिन तक तो बारिश आई, उसके बाद घटता रहा। तो तकरीबन 1 साल तक नोहा जहाज के अंदर था। और जब वो जहाज के अंदर था तो आप सोचिए, उस दृश्य को महसूस करिए कि जब पानी उठ रहा होगा और लोगों ने मरना शुरू किया होगा, लोगों ने डूबना शुरू किया होगा, लोग चिल्ला रहे होंगे, पूरा संसार डूब गया था। आप सोचिए कि कितनी लाशें वहां पर होंगी, कितने लोग चिल्ला रहे होंगे, कितने लोग जानते होंगे, नोहा तू तो नाव में है, हमें बचा ले, अरे नोहा अब हम तेरी बात मानते हैं, हमें बचा ले। कितने लोग होंगे जो उसे बुला रहे होंगे, कितने लोगों को उसने मरते हुए, डूबते हुए, तड़पते हुए देखा होगा। वो एक साल तक कैसे रहा? एक साल तक दीनता के संग परमेश्वर पर विश्वास करते हुए कैसे रहा कि अब ये पानी निकलेगा और मैं भी आ जाऊंगा। हेलो, हमारे अंदर छोटी-छोटी चीजें, हमारी नौकरी छूट जाती है, घर में बीमारी आ जाती है और दो हफ्ते हम चर्च गए, बीमारी ठीक नहीं हुई, संदेह आ जाता है, नौकरी नहीं मिली, संदेह आ जाता है। तो हम छोटी-छोटी बातों में हम विचलित हो जाते हैं। हम सोचिए, संसार खत्म हो गया और वो पानी के ऊपर है, कैसे उसने उस विश्वास को थामे रखा होगा? क्योंकि परमेश्वर ने उसे काम दिया था। छह का बीस और इक्कीस पढ़िए, उत्पत्ति छह का बीस और इक्कीस। परमेश्वर ने उसे काम दिया था। पढ़िए बेटा, जल्दी पढ़िए।
एक एक जाति के पक्षी,
एक एक जाति के पक्षी और एक एक जाति के पशु और एक एक जाति की भूमि पर रेंगने वाले सब में से दो दो तेरे पास आएंगे और तू उनको जीवित रखना।
और एक जाति के पशु,
हेलो, नोहा के पास क्या काम था? उनको जीवित रखना, ख्याल रखना। तेरे पास आ गए, तुझे अपने परिवार का ही ख्याल नहीं करना है। जो दो दो पक्षी आ रहे हैं, जो दो दो जीव जंतु आ रहे हैं, उनका तुझे ख्याल करना है। क्योंकि परमेश्वर जानता था कि इसके माइंड को काम में लगाओ, कुछ और ना सोचे। आगे इक्कीसवां पढ़िए।
और भांति भांति का भोज्य पदार्थ जो खाया जाता है,
और भांति भांति का भोज्य पदार्थ जो खाया जाता है
उनको तू लेकर अपने पास इकट्ठा कर रखना,
उनको तू लेकर अपने पास इकट्ठा रखना,
जो तेरे और उनके भोजन के लिए होगा।
सो तेरे और उनके भोजन के लिए होगा। हेलो, प्रेज द लॉर्ड। तुझे अपने भोजन, उनके भोजन का ख्याल रखना है। एक साल जो नोहा ने अपना जीवन वो वहां बिताया है, उसने ख्याल रखा है। जो चारा लेकर गया था, जो भोजन लेकर गया था, उसने सिर्फ अपने बच्चों को नहीं खिलाया है। जो वहां पर जीव जंतु थे, दो दो जाति के जीव जंतु कितने हो जाएंगे आप सोचिए। हर जाति के दो दो, उनका ख्याल रखा है। उनका तुझे उनको भोजन देना है, उनको जीवित रखना है। क्यों?
ताकि अगर हम परमेश्वर का काम अपने जीवन में उतार लेंगे कि हमें करना क्या है, हमें कैसे जीना है, शैतान आपके जीवन में कभी काम नहीं कर सकता। हमारा खालीपन, हमारी उत्तेजना, हमारा संदेह शैतान को न्योता देता है कि आओ। चिंता कौन देता है? शैतान। सुबह उठते हैं, आपके कान में शैतान बोलता है, तेरा क्या होगा, तू चर्च जाता है, तू दशांश देता है, सब कुछ देता है, तेरी नौकरी नहीं मिली, तेरा बच्चा ठीक नहीं है, क्या होगा? Hallelujah, praise the Lord. और हम चिंता में आ जाते हैं। क्यों? क्योंकि वचन आपके अंदर नहीं, क्योंकि आप प्रभु के लिए समर्पित नहीं है। और अगर आप प्रभु के लिए समर्पित है तो आप कहेंगे शैतान हट, मेरा यीशु मेरे लिए मरा है और मर के जिंदा हो गया है। अरे मुझे यीशु ने अनंत काल का जीवन दे दिया। अरे यीशु ने मुझे पापों श्रापों से मुक्त कर दिया। मुझे नौकरी मिले या ना मिले, मेरा धंधा चले या ना चले, मैं आशीषित हूं और स्वर्ग का अधिकारी हूं। Praise the Lord, hallelujah. जिस पल हम इस विचार के संग अपने जीवन को शुरू करते हैं ना मेरे भाई मेरी बहन, शैतान हमारे जीवन में कदम नहीं रख सकता। जिस तरीके से आदम को काम दिया था, जिस तरीके से नोहा को काम दिया था, उसी तरह से परमेश्वर ने हमें भी काम दिया है। हमें भी काम दिया है। क्या काम दिया है? प्रभु के बारे में बताना, सुसमाचार देना। रोमियो एक का सोलह क्या कहता है कि सुसमाचार में परमेश्वर का सामर्थ है। परमेश्वर का सामर्थ कहां छुपा हुआ है? You know, सुसमाचार में। हेलो, वो सामर्थ आपके जीवन में बहता है। आप देखिए, पढ़िए एक सौ सोलह, रोमा, रोमियो एक का सोलह कि परमेश्वर का सुस-, पर, सुसमाचार परमेश्वर के सामर्थ के साथ भरा हुआ है। क्यों चाहता है परमेश्वर कि आप उसका सुसमाचार सुनाए? पता है आपको क्यों चाहता है कि परमेश्वर आप काम करें? आपको पता है उस सुसमाचार में सब स्वर्गीय आशीषें हैं। उस सुसमाचार में सब स्वर्गीय आशीषें हैं। हालेलुया। कुलुस्सियों तीन का दो में क्या कहता है पौलुस कि अपना ध्यान स्वर्गीय वस्तुओं पर लगाओ, तब तुम मसीहत को अपने संग रख सकते हो, तब मसीह तुम में जीवित रहेगा। हालेलुया। हमारा ध्यान कहां लगाना है? हमारा स्वर्गीय चीजों पर हमारा ध्यान लगाना। हमारा दिमाग हमेशा स्वर्गीय चीजों पर रहे, तब आप परमेश्वर के अनुसार, परमेश्वर के द्वारा, परमेश्वर के दिए हुए जीवन को इस धरती पर बचा सकते हैं और विजयी हो सकते हैं। जब आपका ध्यान स्वर्गीय चीजों पर, आपका ध्यान कहां पर है? संसारिक चीजों में। आपका ध्यान धंधे पर है, नौकरी पर है, अपने बच्चों पर है।
सुसमाचार क्या है? सुसमाचार हमें परमेश्वर की इच्छा के बोझ को हमारी इच्छा बनाता है। Praise the Lord. पिता की इच्छा को अपनी इच्छा समझना, ये क्या है? सुसमाचार। जब आप पिता की उस इच्छा समझते हैं, आपको पता है कई लोग इस वचन को मैं आपको बताने वाला हूं जो आप गलत समझते हैं, मैं आपको, आपको उसको बताऊंगा। हालेलुया। सुसमाचार परमेश्वर की सामर्थ है। रोमियो एक का सोलह, क्योंकि मैं सुसमाचार से नहीं लजाता, इसलिए कि वो हर एक विश्वास करने वाले के लिए, पहले तो यहूदी और फिर यूनानी के लिए उद्धार के निमित्त परमेश्वर की सामर्थ है। बोलिए परमेश्वर की सामर्थ है। बोलिए सुसमाचार परमेश्वर की सामर्थ है। सुसमाचार परमेश्वर की सामर्थ है। और जब भी आप सुसमाचार सुनाते हैं, पता क्या करते हैं? आप सामने वाले भाई बहन को परमेश्वर से मिलवाते हैं और उसको स्वर्ग का अधिकारी बनाते हैं। हेलो, आप जब किसी को एड्रेस देते हैं पिता का कि मेरे पिता का ये एड्रेस है, तब आप जानते नहीं आप क्या कर रहे हैं कि आप उस सुसमाचार को बताते हैं। आप क्या बताते हैं सुसमाचार में? कि यीशु मर के जिंदा हुआ, पहले आत्मिक आशीष। हालेलुया। क्या बताते हैं आप सुसमाचार में? कि यीशु मसीह स्वर्ग से धरती पर आया। Praise the Lord. परमेश्वर का पुत्र मनुष्य के रूप में धरती पर रहा और धरती पर रहा ताकि वो हमें पापों श्रापों से मुक्त हो जाए, ताकि हम जब हम विश्वास करेंगे तो पापों श्रापों से हम मुक्त हो जाएं और हम अनंत काल के वासी हो जाएंगे। Praise the Lord. सुसमाचार परमेश्वर के सामर्थ्य से भरा हुआ है और जब आप सुसमाचार सुनाते हैं तो उस परमेश्वर की आत्मिक आशीषें आपके जीवन में काम करती हैं। इफिसियों एक का तीन। जब आप सुसमाचार, आप नहीं जानते आप कितनी बड़ी गलती करते हैं। हम सुसमाचार को महत्व नहीं देते हैं। आप नहीं जानते, अगर आप सुसमाचार में लगे रहेंगे ना मेरे भाई, आप लगे रहेंगे, आपके जीवन में शैतान काम नहीं कर सकता। मैं आपको चैलेंज करता हूं, शैतान आपके जीवन में काम नहीं कर सकता। आपके जीवन में चिंता नहीं आएगी, आपके जीवन में संदेह नहीं आएगा, क्योंकि आप सुसमाचार, आप लगे हुए परमेश्वर के काम में कि परमेश्वर के काम, मुझे आत्मा को जीतना है, मुझे परमेश्वर का संदेश देना है, मुझे, मुझे परमेश्वर के वचन को दूसरों तक पहुंचाना है। हालेलुया, प्रेज the Lord. सुसमाचार में सामर्थ्य है। क्या लिखा?
हमारे प्रभु यीशु मसीह के परमेश्वर और पिता का धन्यवाद हो कि उसने हमें मसीह में स्वर्गीय स्थानों में सब प्रकार की आत्मिक आशीष दी है।
हाँ, प्रेज the Lord. स्वर्गीय स्थानों में हमें सब प्रकार की आत्मिक आशीषें दे दी हैं, मिलने वाली नहीं है आपको कुछ भी।
आमीन।
स्वर्गीय स्थानों में आप पता है इस समय कहां पर है हम? इससे कहां, हम इस समय कहां पर हैं आत्मा में, पता है आपको? हम इस समय आत्मा में कहां पर हैं जानते हैं कोई? हम स्वर्ग में यीशु के दाहिनी, परमेश्वर के दाहिनी ओर यीशु के साथ बैठे हैं। अभी मैं आपको दिखाऊंगा वो वचन। हम आत्मिक आशीषें जो हमें मिल चुकी हैं, क्या-क्या मिला है कभी आपने सोचा है? वो आत्मिक आशीषें क्या हैं जो हमें मिल चुकी हैं? परमेश्वर ने बताया, हमारे प्रभु यीशु मसीह के परमेश्वर और पिता का धन्यवाद हो कि उसने हमें मसीह में स्वर्गीय स्थानों में सब प्रकार की आत्मिक आशीषें दे दी हैं। अगर आप लिखना चाहें तो पांच आशीषें हैं, आप लिख सकते हैं। पहली, परमेश्वर ने आपको चुना और गोद लिया है। हेलो, कहो मुझे गोद लिया है। अरे बहुत ठंडे हैं आप यार, परमेश्वर ने आपको गोद लिया है। हेलो, पिता ने सर्वशक्तिमान, मैं हूं सो जो हूं, उसने आपको गोद लिया है। हालेलुया। आप क्यों ठंडे? क्योंकि आप इस चीज को, आप इस चीज को ग्रहण ही नहीं करते, मानते ही नहीं, तभी उसकी आत्मिक आशीषें आपके जीवन में काम नहीं कर रहे हैं। मैं गोद लिया हूं, हेलो, मैं चुना हुआ हूं और गोद लिया हूं। ये रोज सुबह आपको महसूस करना है। ये Bible कहती है, मैं नहीं कहता हूं। तो पहली आत्मिक आशीष क्या है? कि परमेश्वर ने आपको चुना ही नहीं है, उसने गोद लिया है। Praise the Lord. इस आत्मिक आशीष को अपना बना लीजिए, इसको आपको अपना बनाना है। अगर आप Bible को अपना नहीं बनाएंगे, वचन को अपना नहीं बनाएंगे, वो वचन आपके जीवन में काम नहीं करेगा। यहां से सुन के जाएंगे, शैतान छीन लेगा। उसको अपना बना लीजिए, मेरा वचन है। यीशु को अपना बना लीजिए, यीशु से व्यक्तिगत रूप में संबंध बनाइए। वो मेरे लिए मरा, एहसास करिए, एहसास करिए, वो मेरे लिए मरा है। मैंने पाप किए थे, वो मेरे लिए मरा और मर के जिंदा हुआ। क्रूस पर जब बलिदान यीशु मसीह ने दिया, वो मेरे पाप थे जिसके लिए वो सजा भोग रहा था। जिस दिन आप इस तरीके से क्रूस को देखना शुरू कर देंगे ब्रदर, उस दिन परमेश्वर की धार्मिकता आपके जीवन में काम करेगी। उस दिन परमेश्वर की धार्मिकता आपके जीवन में काम करेगी, क्योंकि मैं मरा क्रूस पर। जब तक आप भी नहीं मरेंगे क्रूस पर, आप समझते हैं यीशु आपके लिए क्रूस पर मरा, नहीं, मैं भी क्रूस पर मरा हूं। मैं यीशु के साथ क्रूस पर मर चुका हूं। पौलुस कहता गलातियों दो का बीस।
Praise the Lord. जब तक आप अपने आप को मरा हुआ नहीं साबित करेंगे, जब तक आप नहीं सोचेंगे कि मैं क्रूस पर मर चुका हूं, तब तक आप उन आत्मिक आशीषों के आशीष को, उसकी, उसके सुख को नहीं भोग पाएंगे, नहीं भोग पाएंगे, नहीं भोग पाएंगे। गलातियों दो का बीस क्या कहता है कि मैं,
मैं, मैं मसीह के साथ क्रूस पर चढ़ाया गया हूँ। अब मैं जीवित न रहा, पर मसीह मुझ में जीवित है।
आमीन, अब मैं जीवित नहीं रहा, वो अंगीकार करता है। कभी आपने अंगीकार किया कि मैं मसीह के साथ मर चुका हूं? मेरे भाई, ये आत्मिक आशीष, आप क्यों नहीं विश्वास कर रहे हैं कि मैं गोद लिया जा चुका हूं? क्योंकि आप अभी तक अपने आप को मरा हुआ पाते ही नहीं। आप मरा हुआ पाते नहीं अपने आप को। पौलुस कहता है मैं क्रूस पर यीशु के साथ मर चुका हूं, अब मुझ में मैं नहीं है, मुझ में यीशु जिंदा है। जिस दिन आप यीशु को अपने अंदर देखना शुरू करेंगे जीवित, उस दिन ये आत्मिक आशीषें जो परमेश्वर ने दी हैं इफिसियों एक का तीन आपके जीवन में काम करना शुरू कर देंगे। हालेलुया। तो पहली आत्मिक आशीष क्या देखी हमने? कि परमेश्वर ने हमें चुना है और हमें गोद में लिया है। दूसरी आत्मिक आशीष क्या है पता आपको? कि उसके अनुग्रह से हम पापों श्रापों से पूरी तरीके से मुक्त हो गए हैं। लेकिन फिर भी पाप हमारे अंदर आते हैं, फिर भी हम झूठ आज बोलते हैं, अरे नहीं नहीं, प्रार्थना करते धन्यवाद पिता, आज मैंने झूठ नहीं बोला, अरे, आज मैंने धोखा नहीं दिया। अभी भी आप कहते हैं ना, तो इसका मतलब अभी भी झूठ को जानते हैं आप, अभी भी धोखे को जान रहे हैं आप। अरे अगर मैं धोखे को जानता ही नहीं हूं, मैं पूरी तरीके से शुद्ध हो चुका हूं। कुलुस्सियों एक का बाईस कहता है कि यीशु मसीह के शरीर में, यीशु मसीह में शरीर के द्वारा, उसकी मृत्यु के द्वारा मैं पवित्र, निर्दोष और निष्पल-, निष्कलंक बन चुका हूं। मुझे पाप पता ही नहीं होना चाहिए। वो पाप से अनजान था। यीशु मसीह पाप से अनजान था, उसको परमेश्वर ने मेरे लिए पाप बनाया। वो नहीं जानता था, वो नहीं जानता था पाप क्या होता है। हेलो, वो नहीं जानता था। इसलिए गतसमनी के समय वो रो रहा था। लोग समझते हैं कि यीशु मसीह रो रहा था कि वो क्रूस की मौत मरना नहीं चाहता था। अरे नहीं, वो तो बोल चुका है मुझे मरना है। वो क्यों रो रहा था, क्यों प्रार्थना कर रहा था अपने पिता से कि मैं पाप, जो प्याला तू मुझे दे रहा है पाप का, वो मैं लेना नहीं चाहता, क्योंकि उसे पता है कि जैसे ही वो प्याला मैं लूंगा मैं पिता से अलग हो जाऊंगा। हेलो, वो डर नहीं रहा था। लोग गलत समझते हैं कि वो क्रूस की मौत मरना नहीं चाहता। अरे वो तो सात बार बोल चुका है मरने से पहले कि मैं मरूंगा और मुझे मारा जाएगा, लोग थूकेंगे मुझ पर।
Praise the Lord. वो पाप से अनजान था। जैसे ही हम यीशु मसीह में आए, जैसे ही हमने विश्वास किया, जैसे ही हमने बपतिस्मा लिया, जैसे ही हमने यीशु मसीह को अपना उद्धारकर्ता माना, हम भी पाप से अनजान हो गए। यस, अगर आप पाप के बारे में सोच रहे हैं तो आप अनजान नहीं हैं। इसलिए जो स्वर्गीय आशीषें हैं वो हमारे जीवन में काम नहीं कर पा रही, इसलिए आप महसूस नहीं कर रहे कि मैं गोद लिया हूं। पहली आत्मिक आशीष कि मैं चुना हुआ हूं और गोद लिया हूं। दूसरी आत्मिक आशीष यह है कि मैं, मैं अनुग्रह के द्वारा, परमेश्वर के अनुग्रह, अनुग्रह के द्वारा पापों श्रापों से पूरी तरीके से मुक्त हो चुका हूं, पूरी तरीके से मुक्त हो चुका हूं। तीसरी आत्मिक आशीष, तीसरी आत्मिक आशीष जो आदम को परमेश्वर ने अधिकार दिए थे, यीशु मसीह के द्वारा वो सारे अधिकार मुझे मिल गए हैं। इन आत्मिक आशीषों के संग आपको जीना है, ये आपको मिल चुकी हैं। इफिसियों एक का तीन कहता है कि पिता परमेश्वर का, जो यीशु मसीह का पिता, उसका धन्यवाद हो कि उसने मुझे स्वर्गीय आशीषों, आत्मिक आशीषों से भर दिया, दे दिया मुझे। तीसरी आत्मिक आशीष क्या बोली मैंने? कि उसने आदम के सारे अधिकार जो यीशु मसीह के द्वारा यीशु मसीह ने हासिल किए थे वो हमारे पास है। चौथी आत्मिक आशीष कि उसकी आत्मा हमारे अंदर है। चौथी आत्मिक आशीष क्या है? उसकी आत्मिक आशीष, उसका आत्मा हमारे अंदर है। और पांचवी आत्मिक आशीष कि मैं यीशु मसीह के साथ स्वर्गीय स्थानों में बैठा हूं। मैं और आप, आप नहीं जानते, अपनी वैल्यू नहीं कर रहे हैं आप, इसलिए आप उससे काम नहीं कर रहे हैं, इसलिए आप नहीं समझ रहे हैं कि वो गोद लिया उसने आपको। इफिसियों दो का चार से सात निकालिए, आप देखिए, मैं आपको दिखाता हूं आप कहां बैठे हैं, आपका स्थान कहां पर है, आप कौन हैं। इफिसियों दो का चार से सात पढ़िए बेटा, जरा अच्छी तरह पढ़िए इसको। हाँ,
परंतु परमेश्वर ने जो दया का धनी है, अपने उस बड़े प्रेम के कारण जिससे उसने हमसे प्रेम किया, जब हम अपराधों के कारण मरे हुए थे तो हमें मसीह के साथ जिलाया।
हम्म, हाँ, हाँ,
अनुग्रह ही से तुम्हारा उद्धार हुआ है।
हाँ, छठा,
और मसीह यीशु में उसके साथ उठाया और स्वर्गीय
और मसीह यीशु में उसके साथ उठाया और स्वर्गीय स्थानों में उसके साथ बिठाया।
और स्वर्गीय स्थानों में
हेलो, यीशु कहां पर है? परमेश्वर के दाहिनी ओर। हम कहां पर हैं? यीशु के दाहिनी ओर। हेलो, आप लोग खुश होते हैं, उसको विश्वास करिए। आत्मिक रूप में आप कहां पर हैं?
हेलो, आप कहां बैठे हैं? और यीशु मसीह ने उसके साथ उठाया और स्वर्गीय स्थानों में उसके साथ बिठाया। और वो अधिकार जो यीशु मसीह कहता है वो हम पर दे दिए, हमें दे दिए। हालेलुया। सातवां पढ़िए, सातवां जल्दी पढ़िए। हालेलुया।
कि,
सातवां पढ़, सातवां दोबारा से ध्यान दीजिए।
कि वह अपनी उस कृपा से जो मसीह यीशु में हम पर है, आने वाले समयों में अपने अनुग्रह का असीम धन दिखाए।
आमीन। उसने आपको स्वर्गीय स्थानों में यीशु के साथ बैठा दिया। किस लिए बैठाया आपको? ताकि वो आपको, दोबारा पढ़ो बेटा, जल्दी पढ़ो।
कि वह अपनी उस कृपा से जो मसीह यीशु में हम पर है,
वो अपनी उस कृपा से, कौन सी कृपा? यीशु मसीह के द्वारा जो हम पर हुई है, यानी कि यीशु मसीह के द्वारा, यीशु मसीह के बलिदान के द्वारा हम शुद्ध हो गए हैं, पवित्र हो गए हैं, पापों श्रापों से मुक्त हो गए हैं, उसकी धार्मिकता हमें मिल गई है।
यीशु ये Praise.
प्रेज़ the Lord. अपनी उस कृपा के द्वारा आगे
आने वाले समयों में,
आने वाले समय में
अपने अनुग्रह का असीम धन दिखाए।
आप, अभी तो आपने कुछ देखा ही नहीं है। हेलो, अभी तक तो आपको यह पता है कि उसके अनुग्रह से हम पापों श्रापों से मुक्त हो गए। अरे वो अपने अनुग्रह के द्वारा अपना असीम धन आपको देना चाहता है।
आमीन, हालेलुया,
अरे आपको पता ही नहीं है वो आपको क्या देना चाहता है। अपना असीम धन, असीम खजाना अपने अनुग्रह के द्वारा आपको देना चाहता है। लेकिन कब? जब आप महसूस करेंगे कि आप स्वर्गीय स्थानों में यीशु के साथ बैठ गए हैं। और वो कब होगा? जब आप मांगना छोड़ेंगे, जब आप मांगना छोड़ेंगे, जब आप परमेश्वर के सहकर्मी बन जाएंगे, जब आप उसके लिए काम करेंगे, जब आप आत्मिक आशीषों में जिएंगे, जब आप आत्मिक जीवन जिएंगे, उसका असीम धन आपके जीवन में काम करेगा।
आमीन।
हेलो, आप छोटी सी चीजों के लिए अद्भुत खजाने को भूल रहे हैं। अद्भुत खजाना। हम सुसमाचार नहीं सुनाते। क्यों? घर अच्छा है, टीवी अच्छा है, मेरा बच्चा अच्छा है, मेरा पति अच्छा है, घर अच्छा है, नींद अच्छी है, और हम उसको वैल्यू नहीं देते। कोई घर में आ गया सुना दिया, पड़ोसी को सुना दिया। आप बाहर जब आप जाते हैं, एक ऑफिस जाते हैं, आप सोचिए आपको एक जॉब मिली है, अगर उस जॉब को आप पूरी तरीके से ईमानदारी से एक्सेप्ट नहीं करेंगे, क्या उस जॉब के फायदे आपको मिलेंगे?
जब आप किसी कंपनी में काम करते हैं तो आपको कोई जॉब मिलती है तो उसको पूरी तरीके से जब आपको मिलेगा तब आपको फंड मिलेगा, आपको बोनस मिलेगा, आपको दिवाली का गिफ्ट मिलेगा, तब मिलेगा ना आपको। ये तो एसेंशियल चीजें हैं। कब मिलेंगी? जब आप पूरी तरीके से उसमें अपॉइंट हो जाएंगे, पूरी तरीके से। जब आप पूरी तरीके से यीशु में आ जाएंगे, जब आप पूरी तरीके से महसूस कर लेंगे कि मैं गोद लिया हूं, मैं पुत्र हूं, मैं उत्तराधिकारी हूं, परमेश्वर के सामर्थ्य का अनुग्रह, उसका असीम धन आपके जीवन में काम करेगा, आपके जीवन में काम करेगा। ये आठ महीने आपने देखा नहीं? आठ महीने परमेश्वर ने आपको भूखा रखा? ये आठ महीने आपने देखा नहीं कि किस तरीके से, अद्भुत तरीके से परमेश्वर ने हमको आशीष दी है। क्या रोटी की कमी हुई? उसने बताया तूने काम किया? नहीं काम किया, फिर भी खाया। मेरे भाई, आपका अविश्वास आपको परमेश्वर के आशीषों से दूर करता है। आपका अविश्वास, आपका संदेह, मेरे पास काम नहीं है, मेरे पास नौकरी नहीं है। धन्यवाद, आपके पास नौकरी नहीं है, आपको परमेश्वर ने नौकरी दी है। निकलिए Bible लेकर उसका सुसमाचार सुनाइए, निकलिए, इससे बड़ा काम और कोई नहीं है। निकलिए, मुझे परमेश्वर का सहकर्मी बनके निकलना है, काम नहीं है, धन्यवाद। उसने क्या कहा है? मत्ती छह का इकतीस, तुम क्या खाओगे, तुम क्या पहनोगे, तुम कहां रहोगे, इसकी चिंता मत करो। पहले मेरी धार्मिकता की खोज करो। कौन सी धार्मिकता? जो परमेश्वर ने आपको दी है। वो कहां पर है? आपके अंदर। वो कहां पर है? आपके अंदर। आप धार्मिकता को ढूंढ रहे हैं, हम धार्मिकता को ढूंढ, कोई धार्मिकता मिल जाए, अरे वो आपके अंदर है। आत्मिक आशीषें जो प्रभु की हैं वो कहां पर हैं? आपके अंदर। वो आपको दे चुका है। आप नहीं विश्वास कर रहे कि आप, आपको परमेश्वर ने गोद लिया है, लेकिन उसने तो लिया है। वो थोड़ी झूठ बोलता है। हेलो, उसने आपको लिया है, वो, वो झूठ नहीं बोलता है। हम उस चीज को नहीं समझ रहे हैं, हम एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं उस रिश्ते को, क्योंकि संसार हमारे लिए ज्यादा महत्वपूर्ण है। वो बीस हजार, चालीस हजार, लाख रुपए, दस हजार, दस हजार हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं ये नहीं कहता आप काम मत करिए, काम करिए संसार का, लेकिन परमेश्वर का काम पहले करिए।
निकालिए कि नहीं। मेरा पर, मुझे परमेश्वर के लिए जीना है। जिस दिन आपके अंदर बोझ होगा कि मुझे परमेश्वर के लिए जीना है यार, आप मांगिए कि परमेश्वर मैं क्या करूं आपके लिए, घुटने टेकिए। और उसने बोला हुआ है मरकुस सोलह का पंद्रह, मरकुस सोलह का पंद्रह निकालिए, सोलह का सोलह निकालिए, मैं तो कह रहा हूं पंद्रह से चलिए पढ़िए, मैं आपको बताता हूं। आप जितने चुने हुए हैं ना, मैं आपको बताता हूं आप कौन है। मरकुस सोलह का पंद्रह से सोलह पढ़ो।
और उसने उनसे कहा, तुम सारे जगत में जाकर सारी सृष्टि के लोगों को सुसमाचार प्रचार करो।
हाँ, ये क्या है? काम है जो परमेश्वर ने हमको दिया है। सारे जगत में जाओ, आप अपनी गली में नहीं जा रहे हैं, आप अपने पड़ोसी को नहीं जा रहे हैं। आपको पता है इज़ीकियल तीन के अठारह में क्या लिखा हुआ है? अगर आपका पड़ोसी यीशु मसीह को जाने बिना मर जाता है तो उसकी मौत के जिम्मेदार आप हैं। सारे जगत में जाओ और सुसमाचार सुनाओ। पूरा पढ़ो दोबारा।
और उसने उनसे कहा, तुम सारे जगत में जाकर सारी सृष्टि के लोगों को सुसमाचार प्रचार करो।
हम्म
जो विश्वास करे और बपतिस्मा ले उसी का उद्धार होगा, परंतु जो विश्वास न करेगा वह दोषी ठहराया जाएगा।
हम्म आमीन। हम लोग समझते हैं हम बच गए, हमने प्रार्थना की, हमने सुनाया और उस भाई ने विश्वास नहीं किया, वो दोषी ठहराया जाएगा। अरे मेरे भाई, अगर आपने विश्वास के संग सुसमाचार नहीं सुनाया तो आप भी दोषी हैं। आप क्या समझते हैं कि हम बच जाएंगे? हम बच जाएंगे? अगर विश्वास के संग, ये जो आखिरी लाइन है उसको पढ़िए।
और परंतु जो विश्वास न करेगा वह दोषी ठहराया जाएगा।
हाँ, सिर्फ वही नहीं, आपने विश्वास नहीं किया कि सुसमाचार में सामर्थ्य है, आप भी दोषी हैं। आपने अपने काम पर सीरियसनेस नहीं दिखाई, गंभीरता नहीं दिखाई, आप भी दोषी हैं। परमेश्वर पूछेगा, पहला, पहला पतरस चार का सत्रह क्या है? पहला पतरस चार का सत्रह। आप समझते हैं कि सामने वाला ही दोषी है, उसने, उसने स्वीकार नहीं किया, हमसे सुनाया। अरे आपने किस मन से सुनाया? जब आप सुसमाचार सुना रहे थे, क्या सुसमाचार आपके अंदर था? अगर आप सुसमाचार सुनाते हैं तो आपके अंदर सुसमाचार होना चाहिए। अगर आप कहते हैं झूठ मत बोलो, तो पहले आपको झूठ ना बोलना है। अगर मैं यहां पर उपदेश देता हूं, प्रचार करता हूं कि धोखा नहीं देना, झूठ नहीं बोलना है, व्यभिचार नहीं करना है, तो उससे पहले, आपको बताने से पहले मुझे उस पर चलना पड़ेगा। यीशु ने कहा पवित्र बनो क्योंकि वो पवित्र था। यीशु मसीह ने ऐसा कुछ नहीं कहा जो उसने नहीं किया। Praise the Lord. उसने लज्जा भोगी। उसने कहा दुश्मनों को माफ करो क्योंकि उसने माफ किया।
उसने कहा प्रार्थना करो, उसने प्रार्थना की। उसने कोई ऐसा काम नहीं किया, उसने कुछ नहीं, ऐसा नहीं कि मैं नहीं करूंगा आप लोग करो। सुसमाचार सुनाने से पहले मेरे भाई मेरी बहन, हमारे अंदर सुसमाचार होना चाहिए जीवित। हमारा जीवन सुसमाचार होना चाहिए। Praise the Lord. मेरे चलने से, बोलने से, बैठने से यीशु दिखना चाहिए, यीशु दिखना चाहिए। मुझे बोलने की जरूरत नहीं कि मैं चर्च जाता हूं। मेरे स्वभाव से, मेरे, मेरे व्यवहार से मेरा पड़ोसी जान ले कि चर्च जा-, आप चर्च जाते हैं। सुसमाचार आपके अंदर जीवित होना चाहिए। और अगर सुसमाचार आपके अंदर जीवित नहीं है और आप सामने वाले को सुनाएंगे तो कुछ नहीं होगा। कैसे होगा? आप अपनी ड्यूटी, आप अपने सिर्फ उस चीज को निभा रहे हैं, करना है तो कर रहे हैं। और Bible क्या कहती है? पहला पतरस चार का सत्रह क्या कहता है?
क्योंकि वह समय आ पहुंचा है कि पहले परमेश्वर के लोगों का न्याय किया जाए।
न्याय परमेश्वर के चुने हुए लोगों का होगा। इसलिए अगर आप विश्वास से प्रार्थना नहीं करते, अगर आप विश्वास से सुसमाचार नहीं सुनाते, अगर आप विश्वास से परमेश्वर के सहकर्मी नहीं हैं, अगर आप विश्वास से परमेश्वर का काम नहीं करते, तो आप दोषी हैं। जिसको आना चर्च आए, जिसको नहीं आना ना आए। जो सच है सच है। मैं यहां मलाई खिलाने के लिए नहीं बैठा हूं। आपका अच्छा नहीं होगा अगर आप अप, अप, परमेश्वर के द्वारा दी हुई चाल को नहीं चलेंगे। मैं कितनी भी प्रार्थना कर लूं, कितनी भी मैं प्रार्थना कर लूं, करने वाला वो है जो सत्य परमेश्वर मेरे मन में डालता वो मैं आपको बता रहा हूं। परमेश्वर महान है और परमेश्वर अनुग्रहकारी है। मेरे भाई मेरी बहन, उस पर विश्वास करो। मैं बॉलीवुड का बंदा हूं और तकरीबन सत्रह साल से परमेश्वर की सेवा कर रहा हूं और मैं अद्भुत आशीषित जीवन जीता हूं। जब प्रार्थना करता हूं किसी से पैसा नहीं मांगता हूं। दूर दूर से, कनाडा से, कहीं कहीं से फोन आते हैं, सबके लिए प्रार्थना करता हूं। रात को दो बजे करता हूं, तीन बजे करता हूं और परमेश्वर के लिए समर्पित होकर करता हूं। कुछ नहीं मांगता हूं, लेकिन परमेश्वर अद्भुत तरीके से मुझे आशीष देता है।
Hallelujah, hallelujah.
अरे उसका काम तो करके देखिए, उसके बारे में सोच के तो देखिए, आप मांग के तो देखिए परमेश्वर मैं क्या करूं। आप देखिए आपके जीवन में क्या होता है। मैंने जब इंडस्ट्री छोड़ी थी, कई पास्टर्स ने कहा था, अरे क्या कर रहे हैं आप अनिल भाई, बहुत इंडस्ट्री को छोड़ता है क्या कोई? बॉलीवुड छोड़ता है? लोग बॉलीवुड में जाना चाहते हैं। मैं आठ नौ फिल्मों का हीरो, डायरेक्टर, जितनी सीरियल्स आपने सोनी स्टार वगैरह पे देखी होंगी, कई दो गॉस्पेल टेलीफिल्म बनाई मैंने जॉनी भाई के साथ।
इंडस्ट्री छोड़ दी। पास्टर्स ने कहा अरे यार सेवा भी करिए, इंडस्ट्री भी करिए। मैंने कहा नहीं भाई, एक बार में मैं एक ही काम कर सकता हूं, मुझे यीशु मिल गया है, मुझे यीशु के संग जीना है। ये कुछ भी नहीं था मेरे पास जो आप देख रहे हैं, कुछ भी नहीं था, सब परमेश्वर ने दिया, सब परमेश्वर ने दिया। आप उसका काम करिए, वो आपके साथ चलेगा। आपको नहीं पता है, आपको नहीं पता। इसी अगर मरकुस का 19-20 बता दूं ना मैं आपको, मैं मरकुस 16 का 19-20 सोचिए, जब आप उसका सुसमाचार सुनाएंगे ना, आपको पता है, जब आप उसका सुसमाचार सुनाएंगे, जब आप उसका काम करेंगे, यीशु हर पल आपके साथ रहेगा। पढ़िए 19-20, 16 का 19।
प्रभु यीशु उनसे बातें करने के बाद स्वर्ग पर उठा लिया गया और परमेश्वर की दाहिनी ओर बैठ गया।
हाँ, हाँ,
और उन्होंने निकलकर हर जगह प्रचार किया और प्रभु उनके साथ काम करता रहा।
हम्म, आमीन। हेलो, जब वो प्रचार कर रहे थे तो प्रभु काम कर रहा था। कैसे करेगा प्रभु काम? वो प्रचार कर रहे थे, प्रचार करता रहा, प्रभु काम करता रहा। और
और उन चिन्हों के द्वारा जो साथ साथ होते थे वचन को दृढ़ करता रहा।
आमीन, चिन्ह साथ साथ होते थे। चेले प्रचार कर रहे थे, प्रभु काम कर रहा था चिन्ह के द्वारा। प्रभु कब काम करेगा? जब हम जाएंगे नहीं, प्रभु कब काम करेगा? इसलिए कलीसिया में होता है, कोई भाई बहन एक साल में आया है, उसने बोझ को समझा, वो आगे बढ़ गया। कोई बहन 20 साल से बैठा है, बैठे हुए हैं, आप समझ ही नहीं रहे प्रभु को। प्रभु कह रहा है काम करो, आप घर में बैठे हुए हैं। आपके लिए 8,000, 10,000, 20,000 आपके लिए ज्यादा वैल्यू है। प्रभु ये नहीं कहता काम मत करो, लेकिन मेरा काम पहले करो। जब आप सुसमाचार सुनाएंगे तो परमेश्वर आपके साथ होगा और वो चिन्ह और चमत्कार करेगा, वो सामने वाले भाई के मन को बदलेगा। परमेश्वर आपके संग चलना चाह रहा है, लेकिन आप नहीं चाहते। सोचिए कि जब आप चलें तो आपके संग यीशु चले। सोचिए आप, हालेलुया, अगर वो देह में आपके संग चले कैसा लगेगा? यीशु आपके संग चलने के लिए तैयार है, चल बेटा। क्यों? क्योंकि मनुष्य के पुत्र, मनुष्य का पुत्र धरती पर किसको अधिकार है? हमें। मनुष्य का पुत्र यीशु मसीह क्यों बना? क्योंकि मनुष्य को ही जो धरती पर पैदा होता है उसी को अधिकार है कि वो धरती के अधिकारों का यूज कर सके।
इसलिए यीशु मसीह मनुष्य का पुत्र बना। इसलिए शैतान के पास क्या अधिकार, इसलिए शैतान आपको यूज करता है, जो धरती पर जन्मे लोगों के अंदर घुस जाता है और उनके द्वारा काम करता है। चोर चोरी से आए, चोर चोरी से आता है और हेराफेरी से, और है ना यूहन्ना दस का दस, वो चोरी से आता है। Praise the Lord. इसलिए जब तक आप परमेश्वर के संग काम नहीं करेंगे आप आशीष नहीं पाएंगे। यही जीवन रहेगा आपका। और अगर फिर शैतान आपको भटकाएगा, फिर शैतान आपके कान में कहेगा अरे इतने साल हो गए, उतने साल हो गए, आप समझते हैं Bible पढ़ ली, काम हो गया। आज मैंने एक चैप्टर पढ़ लिया, प्रभु काम हो गया। आज मैंने स्तुति आराधना घर में चिल्ला के गाई, काम हो गया। नहीं नहीं, Bible पढ़ना, प्रार्थना करना, स्तुति आराधना करना तो आपको अपने आप को मेंटेन करने के लिए, जिस तरीके से आप अपने आप का मेकअप करते हैं जाने से पहले, परमेश्वर की आत्मा को जो आप अपने अंदर हमको स्तुति आराधना पवित्र करती है, मजबूत करती है, वचन हमें ज्ञान देता है और वो हमें सिद्धता की ओर लेके जाता है। तो वचन पढ़ना, प्रार्थना करना और ये स्तुति आराधना करना, ये Bible प्रभु का काम नहीं है, ये तो हमारा काम है। कलीसिया में आकर वचन सुनकर उस पर चलना हमारा काम है, प्रभु काम नहीं। प्रभु ने तो बता दिया तुझे ये करना है। हम समझ रहे हैं Bible पढ़ ली, हाँ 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 आज प्रभु काम किया, स्तुति आराधना की, प्रभु काम हो गया। नहीं मेरी बहन, Bible पढ़ना, वचन पढ़ना, वचन करना, प्रार्थना करना, स्तुति आराधना प्रभु काम नहीं है। ये तीनों चीजें तो हमें सचेत करती हैं, हमें बनाती हैं, हमें परमेश्वर में रहने में सहायक सिद्ध होती हैं। ये काम नहीं है प्रभु का, ये काम नहीं है, ये तो आपका काम है। आपको मजबूत करने के लिए प्रभु ने ये चीजें दी हैं। प्रभु का काम है सुसमाचार, प्रभु का काम है उसके वचनों को लेके जाओ। Praise the Lord. इसलिए वो कहता है यूहन्ना पंद्रह का सात आठ नौ,
यदि तुम मुझ में बने रहो और मेरा वचन तुम में बना रहे तो जो चाहो मांगो और वह तुम्हारे लिए हो जाएगा।
हाँ, Praise the Lord. यदि तुम मुझ में बने रहो और मेरे वचन तुम में बने रहे, क्योंकि हम वचन में बने नहीं रहते, हम मांगते सब कुछ है। यदि तुम मुझ में बने रहो और मेरे वचन तुम में बने रहे। आपको पता है जब आप खाली हाथ खाली जा, खाली रहते हैं, आप में वचन, आप कहीं जा रहे हैं, वचन, वचन को मनन करते रहिए।
वचन को मनन करते रहिए। आज संदेश आपने सुना, एक कागज पर नोट कर लीजिए, जैसे आपने कॉपी में नोट किया, कॉपी से कागज में उतार लीजिए। आज कहीं जा रहे हैं आप, एक घंटे का रन है, वचन को समझिए, पास्टर ने क्या बोला था, ये वचन, उस वचन को मनन करिए। आप देखिए, आप वचन को मनन करना शुरू करेंगे ना, परमेश्वर का सामर्थ आपके जीवन में काम करना शुरू कर देगा। वचन को मनन करिए, वचन में बने रहिए। किचन में काम कर रहे हैं, वचन में बने रहिए। हमारा दिमाग वचन से ना हटे, मनन करिए। कैसे बने रहना? संडे के संडे बने नहीं रहना। कैसे हम 24 घंटे बने रहेंगे? कैसे हम 24 घंटे बने रहेंगे? जब वचन में, वचन को मनन करेंगे, वचन को अपना बना लेंगे, वचन को अपना बना लेंगे। हम काम कर रहे हैं, कहीं झाड़ू मार रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, मनन करते रहिए, आदत डाल लीजिए। और ये आपको आदत पड़ जाएगी ना एक बार, आप कहीं भी वचन आपसे हटेगा ही नहीं, वचन आपके अंदर आएगा। पवित्र आत्मा क्यों दिया आपके अंदर, बताता हूं मैं आपको। आठवां पढ़िए।
मेरे पिता की महिमा इसी से होती है कि तुम बहुत सा फल लाओ।
आमीन। परमेश्वर की महिमा इसी से है कि हम बहुत फल लाएं, लेकिन कब? यदि उसके वचन मुझमें बने रहेंगे तो। नवा पढ़िए बेटा।
जैसा पिता ने मुझसे प्रेम रखा वैसा ही मैंने तुमसे प्रेम रखा।
हाँ, हाँ, मेरे प्रेम में बने रहो।
मेरे प्रेम में बने रहो।
बोलिए, मेरे प्रेम में बने रहो, परमेश्वर के प्रेम में बने रहो।
मेरे प्रेम परमेश्वर के प्रेम में बने रहो।
यूहन्ना चौदह का सोलह पढ़िए, प-, पंद्रह पढ़िए। अब देखिए, यदि मेरे क्या क्या बोलता है वो नवा कि मेरे प्रेम में बने रहो। प्रेज़ the Lord. ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा, मेरे प्रेम में बने रहो। अब यूहन्ना चौदह का पंद्रह क्या बोलता है?
यदि तुम मुझसे प्रेम रखते हो तो मेरी आज्ञाओं को मानोगे।
आमीन, आमीन।
आमीन।
यूहन्ना पंद्रह का नौ क्या बोलता है कि मेरे प्रेम में बने रहो। और चौदह का पंद्रह क्या बोलता है? यदि तुम मुझसे प्रेम करते हो तो मेरी आज्ञाओं को मानोगे। हम उससे प्रेम करते हैं, लेकिन हम चाहते हैं वो हमारी आज्ञा माने। उल्टा है, उल्टा है। आपने कभी सोचा अपने जीवन के बारे में? आपने कभी सोचा इस सच्चाई को महसूस किया आपने कि परमेश्वर ने आपको संसार से निकाला, अपने इकलौते पुत्र का बलिदान दिया, आपको शुद्ध किया, पवित्र किया, ताकि हम उसके राज्य में आ जाएँ और उसके साथ चलें। परमेश्वर की इच्छा है हम शुद्ध होने के बाद परमेश्वर का हाथ पकड़ते हैं और कहते हैं तू संसार में चल, हम नहीं आएँगे, तू हमारे संग आ। हम संसार में प्रभु को लेके जा रहे हैं। संसार से निकाला है परमेश्वर ने आपको, आप रोज संसार में लेके जा रहे हैं उसको।
हेलो, समझ रहे हैं आप लोग कि नहीं समझ रहे? परमेश्वर ने आपको संसार से निकालकर अपना बनाया, और जब आप अपना बना लिया तो आप कहते हैं प्रभु चल मेरी नौकरी को ठीक कर, मेरे बॉस को थोड़ा सा डांट, मेरे पड़ोसी को डांट, मेरा पति शराब पीता उसको कर, मेरी बीवी बहुत आलसी है उसको ठीक कर। आप संसार में काम करा रहे हैं उससे, किसके लिए? रोटी के लिए। वो कह रहा है रोटी की चिंता क्यों करता है तू? हेलो, किसके लिए? क्योंकि हम महसूस नहीं करते हैं कि हम गोद लिए हुए हैं, हम सह उत्तराधिकारी हैं। Praise the Lord. इसीलिए हम उसके लिए, हम उसके साथ आकर यह नहीं कहते प्रभु बता मैं क्या करूं। हम प्रार्थना नहीं करते परमेश्वर मुझे बुद्धि दे, मुझे ज्ञान दे, मुझे समझ दे ताकि मैं तेरी इच्छा को जान सकूं, तेरी इच्छा मेरे जीवन द्वारा पूरी हो। हम ये प्रार्थना नहीं करते। हम सोचते हैं अरे प्रार्थना की और कहीं चुन लिया, कहीं प्रभु ने बोल दिया तो कौन करेगा, मैं जान नहीं पाऊंगा यार, ये प्रार्थना ही मत करो। नहीं भाई, प्लीज, मैं आपके रिक्वेस्ट, मैं आपके हाथ जोड़ता हूं, परमेश्वर आपके जीवन में अपना असीम धन देना चाहता है, और वो तब देगा जब आप खुद को यीशु के साथ सिंहासन पर महसूस करेंगे। Bible में लिखा हुआ है इफिसियों दो का सात। और जिस दिन आपने महसूस कर लिया कि हम यीशु मसीह के साथ बैठे हुए हैं, हेलो, उस दिन आप मांगेंगे क्या? क्या मांगेंगे? भजन संहिता एक सौ उनतालीस क्या कहता है? मैं तेरा उठना बैठना चलना फिरना सब जानता हूं, सब जानता हूं। तेरे मुंह से निकलने से पहले तू क्या मांगना चाहता है मैं जानता हूं। उसने हमको रचा है। इसलिए मेरे भाई, हमें पूरी ईमानदारी के साथ, हेलो, उसके दिए हुए काम में लगना है गंभीरता से। गंभीरता से मैं आपको बता रहा हूं। और जिस दिन आपने गंभीरता से उसके काम को अपना बना लिया, उसकी इच्छा को अपना बना लिया, उसके बोझ को अपना बना लिया, आपके जीवन में कोई बोझ नहीं रहेगा, कोई बोझ नहीं। मैं आपको चैलेंज करता हूं, जो आपके अंदर बोझ है ना, जितने बैठे हैं बोझ है, क्या होगा? ऑफिस का बोझ, घर का बोझ, बच्चों का बोझ, इसका बोझ, उसका बोझ, नहीं, कुछ नहीं होगा। परमेश्वर का हर वचन सिद्ध है। मत्ती ग्यारह का अट्ठाईस है, बोझ से दबे लोगों मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूंगा। कब आपको विश्राम मिलेगा? जब हम पास जाएंगे।
हम पास नहीं जा रहे और विश्राम नहीं मिल रहा है। हम दूसरे दूर से बोल रहे हैं यीशु दया कर, हम दूर से बोल रहे हैं यीशु दया कर। हम सोच रहे हैं ज्यादा चिल्लाएँगे तो यीशु मसीह तक पहुँच जाएगा। हम उसके पास ही नहीं जा रहे, यानी कि हम उसके बन नहीं रहे। उसके पास जाकर उसके पूरी तरह बन जाएँ, अपने आप आपका बोझ निकल जाएगा। अपने आप, अपने आप मेरी बहन, ऐसा कोई बोझ नहीं है वो ठीक नहीं कर सकता। असंभव को संभव करने वाला वो है। लेकिन उसके बोझ को अपना बोझ बना लीजिए। ये मैं आपको एक खजाने की चाबी दे रहा हूँ मेरे भाई, समय निकालिए क्योंकि अंतिम समय चल रहा है, अंतिम समय चल रहा है। फिर मत कहिएगा मैंने आपको बताया नहीं। प्रभु कभी भी आने वाला है। अपने आप को प्रभु के काम में लगा दीजिए, लगा दीजिए। मैं आपसे ये नहीं कह रहा हूँ कि अपना काम छोड़िए, हमारे पास बहुत समय है, हम प्रभु के लिए बहुत काम कर सकते हैं। Bible पढ़ना, प्रार्थना करना, स्तुति आराधना करना प्रभु का काम नहीं है। घर से निकलिए, कंफर्ट जोन को छोड़िए और प्रभु का आशीष देखिए आपके जीवन में कितना काम करता है। जो अधिकार यीशु मसीह के हैं वो अधिकार हमारे पास हैं, क्योंकि परमेश्वर ने हमें यीशु मसीह के साथ बैठा दिया है। आप अपनी अपनी कीमत क्यों नहीं समझते हैं? कभी आपने प्रार्थना की है रात को सोने से पहले अपने लिए कि आज मैंने कैसा दिन बिताया यार? कभी मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, रोज दस मिनट अपने बारे में एनालाइज करिए कि आज मैंने दिन भर क्या किया। आज मैं उठा, नहाया धोया, खाया पिया, मैंने क्या किया? सोचिए आप, प्रभु के लिए क्या किया, मैं क्या मुँह दिखाऊँगा? पाँच मिनट अपने बारे में सोचिए, एक दिन रोज का लेखा अपने से लीजिए, प्रभु से, प्रभु तो लेगा ही आपके लेखा। अपना लेखा अपने से लीजिए कि मैंने क्या किया। बिस्तर पे जाने से पहले, नींद में जाने से पहले अपने आप से पूछिए पाँच मिनट कि आज मैंने प्रभु के लिए क्या किया, ईमानदारी के साथ। मैं आपको सच कह रहा हूँ, आपको खुद महसूस होगा और आप खुद आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते जाएँगे। ईमानदारी से पूछो कि मैंने आज क्या किया, बहाना नहीं कि मैं वहाँ नहीं गया, ये नहीं, कुछ नहीं। और आप देखते जाइए, जब से, जब आप पूछना शुरू कर देंगे कि प्रभु, कि मैंने प्रभु के लिए क्या किया, और आप प्रभु के लिए समय निकालना शुरू कर देंगे ना, आपके बोझ अपने आप कम होते जाएँगे, आपकी चिंताएँ अपने आप कम होती जाएँगी। मैं आपको सच कह रहा हूँ, जैसे जैसे आप प्रभु के लिए लग जाएंगे, आपको सोचने की जरूरत नहीं है मेरे भाई, वो सोचेगा, वो बताएगा आपको क्या करना है, वो बताएगा आपको बच्चे को कहां भेजना है, वो बताएगा कि आपको किस तरफ जाना है। अरे आप क्यों नहीं समझ रहे, मेरा परमेश्वर जीवित है और वो मुझे बताने के लिए तैयार है। उसने अपनी आत्मा मुझे दी है। हेलो, और उसकी आत्मा हर पल मेरी अगुवाई करने के लिए जीवित है, मेरे अंदर है, लेकिन हम उसकी सहायता नहीं लेते। Praise the Lord. आप सोचिए, स्वर्गीय स्थानों की तरफ अब देखो, कुलुस्सियों तीन का दो और तीन पढ़िए, मैं लास्ट एक वचन लेता हूं फिर बंद करते हैं। स्वर्गीय स्थानों की तरफ देखो, अपना ध्यान स्वर्गीय चीजों पर लगाओ और कहीं मत लगाओ। स्वर्गीय चीजों पर, तीन का दो, दो का और तीन, तीन का दो और तीन,
जिसमें बुद्धि और ज्ञान के सारे भंडार छिपे हुए हैं।
कुलुस्सियों तीन दो और तीन।
पृथ्वी पर की नहीं परंतु स्वर्गीय वस्तुओं पर ध्यान लगाओ, क्योंकि तुम तो मर गए और तुम्हारा
हाँ, क्योंकि तुम तो मर गए हो। Praise the Lord. आपने कभी सोचा मैं मरा हूं? बोलिए मैं मर गया हूं।
मैं मर गया हूँ, मैं मरा हुआ हूँ, मैं मरा हुआ हूँ,
जोर से बोलिए मैं मरा हुआ हूं, मैं मरा हुआ हूं, क्योंकि तुम मर चुके हो। आगे,
क्योंकि तुम तो मर गए और तुम्हारा जीवन मसीह के साथ परमेश्वर में छुपा हुआ है।
हमें उस जीवन को देखना है जो परमेश्वर में है।
Yes.
हमें उस जीवन की ओर अपना ध्यान लगाना है, क्योंकि हम इसके लिए मर गए, मरे हुए हैं हम। इसलिए जब आप रात को सोते हैं तो अपने लिए बताइए, अपने एनालाइज करो, अपने जज बन जाइए, अपने जज बन जाओ कि नहीं नहीं मैंने क्या किया था, मैं कर सकता था, नो करूंगा। डिसिप्लिन बनाइए, नहीं मुझे करना है। पांच बजे उठते थे, नहीं हो रहा है, चार बजे उठिए, नींद को कम करिए। मैं आपको चैलेंज करता हूं, आप सात घंटे सोते हैं, परमेश्वर पांच घंटे में आपको पूरी नींद कर देगा। डैनियल ने क्या किया था याद है आपको? उसके बाद राजसी खाना था, खाना था रोज ऐसा खाना था जो राजा खाता है, लेकिन वो खाना क्या था? मूर्ति को चढ़ा हुआ था। वो क्या कहता है, मुझे नहीं खाना खाना है। और वो बोलता है सेनापति जो उसका खजांची था कि अगर आप ये खाना नहीं खाएंगे तो आपके चेहरे पर एक शक्ति नहीं दिखेगी और आप दिखेंगे नहीं, राजा के सामने कैसे पेश करूंगा? उसने कहा नहीं, आप मुझे हफ्ते का दस दिन का समय दीजिए। और परमेश्वर ने अद्भुत आशीष दी, सिर्फ साग पात खाया। वो दानियल था। आज भी प्रभु दानियल को ढूंढ रहा है।
आपकी नींद छह घंटे की है, कोई बात नहीं, परमेश्वर का काम करिए, दो घंटे प्रभु को दे दिए, चार घंटे में परमेश्वर आपको फ्रेश कर देगा। चार घंटे में जैसे ही सोएँगे, जैसे ही लेटेंगे, आपको नींद आ जाएगी। प्रभु के लिए दीजिए, नहीं सोऊँगा ना सही, प्रभु के लिए देना मुझे। ये काम नहीं हुआ ना सही, प्रभु का काम पहले है। ये बना लीजिए अपना, मैं जीना है मुझे प्रभु के लिए। आप देखिए प्रभु का काम, प्रभु आपके जीवन में आपको महसूस होगा काम करते हुए। Hallelujah, praise the Lord. आज का वचन हमने ग्रहण किया, कितनों को आशीष मिला? Praise the Lord. मैं सच कह रहा हूं, इस वचन को अपना बना लीजिए, आपको अद्भुत आशीष मिलेगा। गॉड ब्लेस यू. प्रभु आपको बहुत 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 आशीष दे। हालेलुया।